फ्री में अच्छे और सच्छी इंफरमेशन दीराजन मोबाइल टेक जुड़े रहिए हमाशा हमारे साथ वेल्कम बैक दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल दीराजन मोबाइल टेक में मैं अभी जी स्वागत करता हूँ तो पूरी तेक से चलती है दोस्तों तो गुलाबी सुंड़े के बार में बहुत सारी अफवाय है दोस्तों की वह कपास के जो बॉल्स होते उन में ही पैदा होती है तो यह गलत बात है दोस्तों कपास के बॉल में पैदा नहीं होती है तो पतंगे होते है कुछ उसके जिसे हम सब्सक्राइब को मादीय शुर्ण से बितर्वन है किट कि इसमें महाराष्ण में आडी कहते हैं दोस्तों तो और कपास के फूलों में फिर जो बॉल्स होते हैं उनमें छेद करके अंदर जाती है इस तरीके से जो मैं आपको इस इमेज में दिका रहा हूं उसके बाद वह उसी के अंदर आपना पूरा लाइफ मतलब उसे खाती है कपास को और उसी के उपर अपना डिपेंड करती है फिर वह बाहर निकलती है और प्यूपा में बदल जाती है इस तरीके से वह प्यूपा में बदल जाती है और उसका जिवन चक्र शूरु रहता है दोस्तों अगर आप इसको शुरुवात में ही कंट्रोल कर लें उसके आप उसे अच्छी तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं तो यह पूरा वीडियो देखते रहे हैं दोस्तों आप तक अपने में चल को सब्सक्राइब ने क्या तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए तो यह दो स्टेज आप देख सकते हैं पतंगा और अली के और यह देखे पिं आप अगर उसे अरली स्टेज में कंट्रोल कर सके तो अच्छी बात है वीडियो पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को ऐसे ही लेटेस्ट और अच्छे वीडियो में आपके लिए लेते आओंगा दीरजन मोबाइल टेक थैंक्यू वरी मच अजरे सब्सक्राइब कर लेते अगरेश बात है यच्छे लेज दोली से तो बात है वाल टे कर दोली वीडियो में वीडियो.